कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की स्थिति क्या है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सा नक्षत्र है, कौन सी तिथि है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशा शूल कब है, ये सारी बातें बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है वो भी बताऊंगा। महामंत्र का जप कैसे करें, इससे क्या लाभ होगा। बारह राशियों की भी बारे में बताएंगे कि आज किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसकी माली हालत अच्छी होगी, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, किसको ब्यूरोक्रेसी में जाना है, किसको डेमोक्रेसी में जाना है, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगा, ये सारी बातें बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आप आगे बढ़ेंगे, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। देखते रहिए bhagya guru कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 18 सितंबर 2023, दिन है सोमवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के सात मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के तेईस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह आठ बज के छियालीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को आठ बज के दस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में। शुक्ल पक्ष है, तृतीया तिथि है, चित्रा नक्षत्र है, ऐन्द्र योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह बज के पचास मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह सात बज के उनतालीस मिनट से लेकर सुबह नौ बज के ग्यारह मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करना। जब लगता है यात्रा पूरी निर्धारित है तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल के करें। राहु काल में कोई भी नया कार्य न करें और जब कोई नया काम करना चाहते हैं तो शुभ मुहूर्त में ही करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम हरोम जुम सह। ये जो महामंत्र है देवाधिदेव महादेव का है। इसको बोलते हैं त्रिअक्षरी महामृत्युंजय मंत्र, लघु मृत्युंजय मंत्र के नाम से जाना जाता है। इस अगर महामंत्र का आप जप करते हैं तो आपका हेल्थ वेल्थ खराब है तो बहुत ही अच्छा होगा। यदि आपकी कुंडली में महा मार्केश की महादशा चल रहा है, अंतर्दशा चल रहा है, प्रत्यंतरदशा चल रहा है, आप हेल्थ को लेकर क्राइसिस में है, तो आप इस महामंत्र का जप करें, आपके लिए फायदेमंद होगा। रुद्राक्ष की माला से कम से कम एक माला, तीन माला आप इस मंत्र का जप करिए, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन राजनीतिक में ऊंचे पद पर जाएगा, किसको राजयोग है, कौन डेमोक्रेसी में जाएगा, कौन ब्यूरोक्रेसी में जाएगा और किसकी प्रगति होगी, सारी बातें हम आपको बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आप आगे बढ़ेंगे, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं उनके लिए आज का दिन काफी उत्तम चल रहा है। धन के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, धन दान का लाभ होगा, साहित्यिक क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा, लेखन कार्य में आपकी रुचि बढ़ेगी और उससे धन लाभ होने की संभावना बन रही है। रचनात्मक कार्यों में प्रगति होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होगा, गृह निर्माण का योग बन रहा है, वाहन सुख का योग बन रहा है, संततियों से लाभ मिलेगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे, धर्म पत्नी का सुख मिलेगा, पत्नी के सहयोग से मन प्रफुल्लित रहेगा, भाग्य भाग्य आपका आपके अनुकूल है और आप जो भी करेंगे उसमें आपको बड़ा लाभ मिलेगा। बड़े पैमाने पर आपको सफलता मिलते हुए दिख रही है। दूर देश की यात्रा का योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। और उपाय क्या करना है, उपाय आपको ये करना है कि भगवान सूर्य को अर्घ दें, जलाभिषेक करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि वाले जातक हैं, आज आपको अपने मन पर, अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना जरूरी है। जितना नियंत्रण रखेंगे उतना ही बड़ा अच्छा रहेगा और आप जो प्लान करते हैं उसको इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है। और यदि आप टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करते हैं, लक्ष्य प्रति केंद्रित होकर करते हैं, आपको बड़ी सफलता मिलने की संभावना बन रही है। आज आपको बहुत ही कीमती धन लाभ होगा, बहुत ही कीमती समय है, तो समय का सदुपयोग करिए। और आज आपको बड़े पैमाने पर धन लाभ मिलेगा, बड़ी सफलता मिलेगी। आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। तीर्थाटन देशाटन का योग बन रहा है। परिस्थिति अनुकूल है, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी योजनाओं को गुप्त रखें, किसी को बताना नहीं है, नहीं तो आपका काम होते होते रह जाएगा। आज आपको उपाय क्या करना है, आज हनुमान जी की आराधना करना है, ग्यारह गुलाब का फूल अर्पित करें और हनुमान जी को लड्डू अर्पित करें। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि वाले जातक हैं, आज अपनी योजनाओं को संपन्न करिए। जो, जो अपनी योजनाओं को, अपनी जो योजनाएं बनाते हैं उसको क्रियान्वित करिए। केवल वन बटे हजारों अंश भी अगर आप इम्प्लीमेंट करते हैं तो आपको बड़ा सफलता मिलेगा। जो आपके मन में भावना है उसको पूरी ऊर्जा के साथ लग जाइए, आपको बड़े पैमाने पर प्रत्याशित रूप से अपार सफलता प्राप्त होने की संभावना बनने। साहित्यिक जगत से, लेखन कार्य से, फिल्मी दुनिया से आज आपको धन लाभ मिलेगा। समय आपका अनुकूल है, आज आपको बड़े पैमाने पर लाभ मिलेगा। कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें, आलस्य का परित्याग करें। अपनी संततियों से मन आपका प्रसन्न रहेगा। आज आपके धर्म पत्नी का सुख मिलेगा, मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। आय और व्यय पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। आज से अधिक व्यय करने से आपका बजट बिगड़ सकता है, इसलिए अपने खर्च पर, मन पर नियंत्रण रखिए। और आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, सावधानी ये बरतनी है कि अपने खर्च पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, उपाय ये करना है कि गौशाला में जाएं और गाय को हरा मटर खिलावें, आपके लिए शुभ रहेगा। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण।
बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि वाले जातक हैं उनके लिए कालखंड बहुत अच्छा, आपकी मानसिक उद्विग्नता बनी रहेगी। आज आपको कोई भी कार्य करना है तो सोच समझ करके करने की जरूरत है। नेगेटिव थॉट से बचें, योजनाबद्ध तरीके से कार्य करने की जरूरत है। आज आपको बड़े पैमाने पर अपार सफलता मिलने का योग बन रहा है, वाहन खरीदने का योग बन रहा है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा, समय उत्तम चल रहा है। अगर आप करियर के क्षेत्र में कुछ करना चाहते हैं तो बड़ा अच्छा कर सकते हैं। धर्मपत्नी का सहयोग मिलेगा। अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, भावेश में आके कोई कार्य न करें और माता-पिता की बात को सुनें, उनके दिशा निर्देशन में कार्य करें। और अगर घर में कोई अविवाहित भाई बहन है तो उसकी शादी का योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें, आलस्य का त्याग करें। उपाय क्या करना, आज गौशाला में जाएं और गाय को पूड़ी खिलावें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आप जितना परिश्रम करेंगे उससे बड़ी सफलता मिलेगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होगा। संतान की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। विद्यार्थियों के लिए, लेखकों के लिए साहित्य का समय अच्छा चल रहा है। साहित्यकारों के लिए समय अच्छा चल रहा है। साहित्यिक जगत से आज आपको बड़ा लाभ मिलेगा। आप किताबें लिख सकते हैं, पुस्तक लिख सकते हैं, ग्रंथकार हो सकते हैं और उससे आपका करियर बनेगा और उसी क्षेत्र से धन लाभ होने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा का योग बन रहा है। आय के स्रोत बनेंगे। पिता का सुख मिलेगा। पत्नी के हेल्थ को लेकर के चिंता हो सकती है। सावधानी क्या बरतनी है, सोच समझ करके ही खर्च करें, क्योंकि खर्च करने से आपके दिक्कतें आ सकती है, आपकी लाइबिलिटी बढ़ सकती है। तो अपना क्या करें कि सोच समझ करके। और उपाय क्या करना, आज आपको उपाय ये करना है कि भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाना है, लाल पुष्प चढ़ाना है, ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करना है। कैसे करेंगे, तांबे का एक लोटा ले लीजिए, चावल को लाल रंग में रंग लीजिए और गुड़, अक्षत, केसर और रोली डाल करके और तांबे के लोटे से सूर्यदेव के सामने खड़े होकर के आप सुबह प्रातःकाल सूर्य सूर्योदय जब हो रहा हो तो आप जलाभिषेक करें। आप देखेंगे कि आपकी यश पद प्रतिष्ठा वृद्धि होगी, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि वाले जातक हैं, आज आपको कीमती वाणी से धन मिलेगा, नए रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे। रियल एस्टेट एवं निर्माण के क्षेत्र से या माइंस के क्षेत्र से आज आपको बड़े पैमाने पर धन मिलने का योग बन रहा है। नया व्यापार खोल सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा चल रहा है, खिलाड़ियों के लिए समय बहुत अच्छा चल रहा है, लेखकों के लिए समय बहुत अच्छा है। जो लेखक हैं, साहित्यकार हैं, खिलाड़ी हैं, विद्यार्थी हैं, टेक्निकल फील्ड में रुचि रखते हैं, उनके लिए अच्छा है। आज आपके इनकम का जरिया बढ़ेगा। भाग्य से आज आपके सारे कार्य अच्छे होंगे, आपकी योजनाएं सफल होंगी। आज आपको बड़े पैमाने पर अपार सफलता मिलेगी। पिता का सहयोग प्राप्त होगा। दूर देश की यात्रा हो सकती है, तीर्थाटन देशाटन हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, आज आपको सावधानी बरतनी कि अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें, आलस्य का परित्याग करें और अपने हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है, आज आपको उपाय में क्या करना है कि किसी गरीब आदमी को मंदिर में जाकर के हरा मटर दान करें।
आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है वेजिटेबल कलर, लक मीटर आठ। हरे कृष्ण। बात करते तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको धन लाभ का योग बन रहा है। व्यापार में बढ़ोतरी होगी, समय उत्तम चल रहा है, यात्रा से धन लाभ होगा, नए रोजगार के अवसर मिलेंगे, परिस्थितियां आपके अनुकूल है, पिता का सुख मिलेगा, भाइयों का सहयोग मिलेगा, प्रॉपर्टी इत्यादि में विवाद समाप्त होगा, सरकार से धन लाभ मिलेगा, कई महत्वपूर्ण योजनाएं आपकी सफल होंगी, स्टार्टअप से धन लाभ मिलेगा। यदि आप आयात निर्यात करना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन बेहतरीन है। सावधानी क्या व्रत नहीं है, किसी का मजाक न बनावें। उपाय क्या करना, श्वेत वस्त्र मंदिर में दान करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको पराक्रम से धन लाभ मिलेगा। आज आपकी एक नई पहचान बनेगी, नए कार्य करने के अवसर मिलेंगे, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, व्यापार में कोई बड़ा लाभ हो सकता है, कोई बड़े सौदे कर सकते हैं, आपकी डील अच्छी हो सकती है। विद्यार्थियों के लिए उनकी सफलता के लिए स्वर्णिम समय चल रहा है। अस्थायी संपत्ति के मामलों में लाभ मिलने का योग बन रहा है। परिस्थिति अनुकूल है, पत्नी के स्वास्थ्य में सुधार होगा, पत्नी को नौकरी मिल सकती है, माता पिता का सुख मिलेगा। माता पिता की बात को सुनने की जरूरत है, बेवजह वाद विवाद न करें। सावधानी क्या बरतनी है, अति विश्वास करना किसी पर आपको नुकसानदेह हो सकता है। उपाय क्या करना है, श्री हनुमान जी का हनुमान कवच का पाठ करें, आपके लिए हितप्रद रहेगा। शुभ अंक आठ, शुभ रंग है सुर्ख लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, अगर आज आप कोई भी पूंजी निवेश करते हैं व्यापार में या, या जोखिम उठाते हैं तो जोखिम आपके लिए लाभप्रद रहेगा, रिस्क आपके लिए फायदेमंद होगा। नौकरी आज में प्रमोशन मिल सकता है। आपके रोग और शत्रु विरोधी परास्त होंगे। कार्यों में मित्रों की मदद मिलने से सफलता मिलेगी और कई प्रकार के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। शुभ कार्य एवं संतान लाभ होने का योग बन रहा है। प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद समाप्त होगा। शिक्षा के क्षेत्र में लाभ मिलेगा। पत्नी का सहयोग मिलेगा, पत्नी को नौकरी मिलेगी। बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करिए। यदि आपको कोई बड़ा कोई सलाह देता है तो सलाह मानने की जरूरत है, बात को इग्नोर न करें। सावधानी क्या बरतनी कि नए कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है, अपने पर्स में श्री यंत्र रखें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपकी देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होने का योग बन रहा है। शुभ कार्य होगा, परिस्थिति आपके अनुकूल है, यात्रा से धन लाभ होगा। व्यापार में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा और बड़े पैमाने पर लाभ होगा। सरकारी नौकरी में आज आपको लाभ मिलेगा। सरकारी नौकरी में साक्षात्कार हेतु बुलावा आ सकता है। शुभ समय चल रहा है, वाणी पर संयम आवश्यक है। कई महत्वपूर्ण कार्य होंगे। पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद रहेगा। माता पिता की बात को सुने, जैसा कहते हैं वैसा करिए। छोटी छोटी बात को लेकर परेशान मत होइए, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाइए। सावधानी क्या बरतनी है, तेज गति का वाहन चलाने से परहेज करें और शनि मंत्र का जप करें। काली वस्तु का दान करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण।
बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, आपका मनोबल हाई रहेगा। विरोधियों से थोड़ा कष्ट मिल सकता है, विरोधी सक्रिय हो सकते हैं। शुभ घटनाओं के घटने का योग बन रहा है, प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, रोग एवं शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, सरकार से लाभ मिलेगा, आपको राजनीतिक लाभ मिलेगा, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। यदि आप भारतीय प्रशासनिक सेवा की तैयारी करते तो आपको सफलता मिलेगी। कंस्ट्रक्शन माइंस के फील्ड से धन लाभ मिलेगा। सावधानी का व्रत नहीं है, अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना, गरीबों को भोजन करावें, काला छाता दान करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा हुआ चल रहा है। धैर्य से काम लें, रुका हुआ कार्यों में कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। योजनाएं लाभप्रद होंगी। निवेश करने से बचें, भाग दौड़ बनी रहेगी। विघ्न बाधाओं के साथ आपके कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी, परेशानियां दूर होंगी। जब शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी के लिए एफर्ट करते तो आपको नौकरी मिलेगी। आप वाइस चांसलर हो सकते हैं, टीचर हो सकते हैं, प्रोफेसर हो सकते हैं, कई महत्वपूर्ण कार्य आपका हो सकता है। प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद समाप्त होगा, कोई आपको दुखी कर सकता है। इमोशनल लेवल पर थोड़ा सा आप बहुत सेंटी हैं तो अपने इमोशनल लेवल पर अपने को कंट्रोल करिए। छोटी छोटी बात को लेकर प्रभावित मत होइए। कई बार आप बहुत अत्युत्साहित हो जाते हैं। खान पान पर नियंत्रण रखें। स्वादिष्ट भोजन जब मिलता है तो आप ज़्यादा खा लेते हैं, उससे पेट खराब हो सकता है, तो इससे बचें। सावधानी का व्रत नहीं है। यदि आप कोई पूंजी निवेश कर, करते न चाहते हैं तो अभी बचें, अभी उचित नहीं है पूंजी निवेश के लिए, नुकसान हो सकता है। उपाय क्या करना, श्री सूक्त का पाठ करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पिंक, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब हम बात करेंगे उन जातकों का जिनका आज जन्मदिन है। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो। आप खूब प्रगति करिए, आगे बढ़िए, आपका उत्तरोत्तर विकास हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। आज है 18 सितंबर 2023। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है 9। तो खास तौर से 9, 18, 27 तिथि के जो जातक जन्म लेते हैं उनका मूलांक होता है नौ नौ। नौ नंबर वाले लोग बड़े महत्वपूर्ण होते हैं, जीवन में आगे बढ़ते हैं, प्रगति करते हैं, उत्तरोत्तर विकास होता है, विज्ञान के क्षेत्र में बड़ा कार्य करेंगे। ऐसे लोग वैज्ञानिक होते हैं, साहित्यकार होते हैं, चिकित्सक होते हैं, जिस भी फील्ड में होते हैं उनको महारत हासिल होती है। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है, कई महत्वपूर्ण कार्य होंगे, परिस्थिति आपके अनुकूल है, रोग और शोक से आपको मुक्ति मिलेगी, उत्तरोत्तर विकास करेंगे, आपके कई मित्र मिलेंगे जो आपका सहयोग करेंगे, उनसे आप आगे बढ़ेंगे। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, माली हालत अच्छी होगी, धन के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा।
वहीं जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड उतार चढ़ाव का होगा, कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आप सारी परेशानियों को दूर करते हुए आगे बढ़ेंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें, गोपनीयता बरतें, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत आप भगवान विष्णु जी की आराधना करिए, श्री सूक्त का पाठ करना आपके लिए हित कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। आपने देखा होगा कि जो सात दिन होता है, हफ्ते में सात दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है। सारे दिन का कोई ना कोई देवता उसका प्रतिनिधित्व करता है और उस ग्रह का कोई जो स्वामी होता है बड़ा महत्वपूर्ण होता है। ठीक उसी प्रकार से जो सोमवार होता है, सोमवार का जो दिन होता है खास तौर से इसका स्वामी चंद्रमा होता है और यह दिन भगवान शिव के लिए निर्धारित होता है कि भगवान शिव की आप आराधना करते हैं तो आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। चूँकि देवाधिदेव महादेव का दिन है तो देवाधिदेव महादेव की जब आप आराधना करते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहता है। तो आज हम आपको तीन उपाय बताएंगे, नौकरी के लिए, धन के लिए और दाम्पत्य जीवन के लिए। यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में धन आवे तो धन के लिए आपको को क्या करना है कि गाय का दूध ले लीजिए और पुष्प ले लीजिए और चावल ले लीजिए, लेकर के ओम नमः शिवाय इस मंत्र से भगवान शिव को प्रत्येक सोमवार के दिन कम से कम 21 सोमवार दुग्धाभिषेक करिए। आप देखेंगे कि आपकी धन की स्थिति अच्छी हो जाएगी। जिन लड़कियों की शादी नहीं हो रही है वो 21 सोमवार व्रत रहें और भगवान शिव की आराधना करें, ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करें और दूध और, और दूध से बनी मिठाई या सफ़ेद वस्तु दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। और अगर कोई व्यक्ति बीमार है, स्वास्थ्य उसका ठीक नहीं हो रहा है, तो उसको क्या करना है कि भगवान शिव की आराधना करना है और महामृत्युंजय मंत्र का जप करें, चाहे ओम जूम स्व मंत्र का जप करे, चाहे ओम हरोम जूम स्व मंत्र का जप करे, उससे आपका हेल्थ वेल्थ ठीक रहेगा। जब मार्केश की दशा चल रही है तो उससे आपको लाभ मिलेगा। और किसी व्यक्ति को नौकरी नहीं मिल रही है तो भगवान शिव की आराधना करें और अगर उसका भाग्येश चंद्रमा है तो आप भगवान शिव की आराधना करिए, आपको नौकरी मिलेगी। जो नौकरी में विघ्न बाधाएं आ रही हैं, रुकावटें आ रही हैं, वो दूर होंगी। bhagya guru में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे, तब तक के लिए आप मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए यूपी उत्तराखंड। नमस्कार।